प्राचीन काल से ही नज़र उतारने व भगवान की प्रतिमा के आगे वातावरण को पवित्र करने के लिए morpankh का ही प्रयोग होता आया है। आपने देखा होगा कि जैन मुनि भी अपने साथ morpankh की पिचिका रखते हैं। दरअसल morpankh सकारात्मकता का प्रतीक है, जिसका शरीर व स्वास्थ्य पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। इसलिए मोर पंखों को छोटे बच्चों के सिर पर लगाने या उनके बिस्तर के नीचे रखने की मान्यता पुरातन काल से चली आ रही है। द्वापर के कान्हा भी इसलिए मोर मुकुट से सुशोभित हुए। वस्तुतः मोर ही अकेला एक ऐसा प्राणी है जो ब्रह्मचर्य को धारण करता है। अतः प्रेम में ब्रह्मचर्य की महान भावना को समाहित करने के प्रतीक के रूप में कृष्ण morpankh को अपने सिर पर धारण करते हैं। घर में morpankh रखना प्राचीन काल से बहुत शुभ माना जाता है। वास्तु के अनुसार morpankh घर से अनेक प्रकार के वास्तुदोष दूर करता है और सकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ खींचता है। इसलिए morpankh को वास्तु में बहुत उपयोगी माना जाता है। ज्योतिष और वास्तु में morpankh को सभी नौ ग्रहों का प्रतिनिधि माना गया है। इसे घर में रखने से सकारात्मक ऊर्जा तो आती है, ग्रह दोष भी शांत हो जाते हैं। morpankh में सभी देवी देवताओं का वास भी माना जाता है। घर के वास्तुदोष निवारण में morpankh बहुत ही कारगर उपाय है। morpankh को घर में रख लेने मात्र से कई समस्याओं का समाधान हो सकता है। घर का वास्तुदोष दूर हो सकता है और घर परिवार में सुख समृद्धि और धन संपदा आ सकती है। Vastu shastra की मान्यता है कि यदि आपके कार्यों में रुकावट आती है, कोई काम समय पर पूरा नहीं होता, तो अपने घर के पूजा स्थल में पांच morpankh रखें और प्रतिदिन इनकी पूजा करें। इक्कीस दिन बाद इन morpankh को तिजोरी या लॉकर में रख दें। ऐसा करने से धन संपत्ति में वृद्धि होगी और अटके काम भी बनने लगेंगे। शयन कक्ष में पूर्व या उत्तर दिशा में दो मोर पंखों को एक साथ दीवार पर लगाने से दाम्पत्य जीवन से जुड़ी समस्याओं का अंत होता है। यदि घर में वास्तु में मान्य पांच तत्वों का संतुलन ठीक ना हो और घर में नकारात्मक ऊर्जा का निरंतर प्रभाव हो रहा हो तो घर के पूजा स्थल पर पांच morpankh रखें। इस कार्य से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है और सकारात्मक ऊर्जा से घर के में सुख समृद्धि का वास होता है। morpankh बहुत ही चमत्कारी होता है और morpankh के घर में होने से पराये विषैले जीव जंतु नहीं आते। morpankh को ऐसी जगह रखना चाहिए जहाँ से सभी की नज़र उस पर पड़ सके। ऐसा करने से घर की नकारात्मकता दूर होती है। जिन लोगों के बच्चे जिद्दी स्वभाव के होते हैं, ऐसे बच्चों की जिद को कम करने के लिए morpankh से बने पंखे से ग्यारह बार या इक्कीस बार हवा करनी चाहिए। एवं जिन बच्चों का मन पढ़ाई में ना लगता हो, उनके पढ़ने की मेज पर सात morpankh लगाने से लाभ होगा। शुभ परिणामों के लिए उनकी किताब या डायरी में एक morpankh अवश्य रखें। यदि आपके घर का प्रवेश द्वार शुभ कोण या दिशा कोण जैसे पूर्व, उत्तर या ईशान दिशा में नहीं है या मुख्य द्वार पर किसी और प्रकार का वास्तु दोष है, तो प्रवेश द्वार की चौखट के ऊपर बैठी हुई मुद्रा में गणेश जी स्थापित करें और उनके ऊपर तीन morpankh जरूर लगाएं। ऐसा करने से द्वार का वास्तुदोष दूर होगा, सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा। शयन कक्ष की पश्चिम दिशा की दीवार पर morpankh लगाने से राहु केतु के बुरे प्रभाव से राहत मिलती है। घर से नकारात्मक शक्तियां दूर होती हैं, क्योंकि morpankh में सभी देवताओं का वास माना गया है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।